अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की बहुत सारी ज़रूरी न्यूज़ है और आप लोगों के लिए ख़ास न्यूज़ है VPN से। और आप लोगों की सैलरी कंपनी अगर कम कर देता है या कफ़ील कम कर देता है तो इसके बारे में क्या कानून है, बहुत सारा सवाल एक जो था तो मैंने कहा यार इस पर मैं पूरा वीडियो बना देता हूँ आप लोगों के लिए स्पेशली। VPN से रिलेटेड न्यूज़ मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप लोग पूछते रहते हैं। तो आइए न्यूज़ जानते हैं। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, सत्तर परसेंट लोग बिना सब्सक्राइब किए हुए वीडियो देखते हैं और चले जाते हैं। सब्सक्राइब कर लीजिए। और आप हमारे वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कर लीजिएगा। पुराना पेज बंद हो चुका है, ये नया पेज है। और अगर आपको कुछ पूछना हो कमेंट में तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। कुछ मैं सबसे पहले आपको बोलना चाहूँगा VPN के बारे में। सऊदी अरब में VPN हर कोई चलाता है, मैं भी चलाता था। VPN पे मैंने बहुत सारी वीडियोस बना रखी है, ये आज की बात नहीं है, बहुत सारी वीडियोस पहले से बनी हैं। VPN का कानून क्या है? देखो, VPN का कानून ये है कि सऊदी अरब में VPN अगर बैन है तो बैन है क्योंकि इनको सिक्योरिटी रीज़न की वजह से VPN बैन है। बट हम VPN use करते हैं, ऐसा कोई भी आदमी नहीं होगा जो VPN use नहीं करता होगा, अच्छे यूज़ के लिए और गलत यूज़ के लिए। अब चलो हम गलत यूज़ को छोड़ते हैं, अच्छे यूज़ की बात करते हैं। बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पे वीडियो कॉलिंग करते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग ईमो पे बात करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पे बात करते हैं। तो व्हाट्सएप पे भी आपको VPN की ज़रूरत पड़ती है। मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जो VPN की ज़रूरत पड़ती है। मैं भी सऊदी अरब में था तो मेरे फ़ोन में भी अभी भी VPN है, जिस वीडियो जिससे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ उस फ़ोन में भी है, मेरे इस फ़ोन में भी VPN है। मैं हमेशा से VPN चलाते आया हूँ, VPN चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी भी मैं आपसे जो इंटरेक्शन ले रहा हूँ, कुछ कुछ वेबसाइट्स है जो कि बैन है इंडिया में, तो मैं VPN के थ्रू खोलता हूँ ताकि मैं उससे न्यूज़ ले सकूँ, आप लोगों को शेयर कर सकूँ। तो सऊदी में हैं आप, VPN अगर पूरी तरीके से बैन है तो VPN डाउनलोड हो क्यों रहा है सऊदी अरब में, मुझे ये बताओ। इंडिया में टिकटॉक बैन है तो इंडिया में टिकटॉक आप डाउनलोड नहीं कर सकते, टिकटॉक चलता भी नहीं है। सऊदी अरब में टिकटॉक चलता है, टिकटॉक डाउनलोड कीजिए, अनइंस्टॉल कीजिए, कुछ भी कीजिए, हो जाता है। लेकिन यहाँ पे नहीं हो पाता क्योंकि यहाँ पर बैन है। अगर VPN बैन होता तो हज़ार तरीके का VPN सऊदी में डाउनलोड हो ही क्यों रहा है, क्यों हो रहा है? हो रहा है ना डाउनलोड, तो चलाइए, आराम आराम से चलाइए, कोई दिक्कत नहीं है। और VPN use कर रहे हैं, VPN से इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, तो यार ये तो गलत कर रहे हो, गलत बात है ना। अब VPN से आप इंटरनेट बना करके चला रहे हो तो इसके बारे में मैं आपको बस यही बोलूँगा कि यार गलत चीज़ को गलत प्रमोट मत करो, वो गलत है। आप चालीस रियाल का एमबी भरा रहे हो, उससे आप अनलिमिटेड नेट चला रहे हो, हाँ ठीक है, मिला जुला के ठीक है, लेकिन गलत है। जो गलत है सो गलत है, आप उसको गलत को गलत ही कहूँगा मैं, सही नहीं कहूँगा। और VPN कोई दिक्कत नहीं है, आप चलाते हैं तो। अगर आप कुछ गलत वे में फंसते हो, गलत चीज़ में फंसते हो, अगर आपका कोई डॉक्यूमेंटेशन गायब हो जाता है VPN के थ्रू, तो यार आपको ही प्रॉब्लम होती है। और VPN चलाते हुए अगर आपको पकड़ा जाता है, मान लो कि पुलिस अचानक से पकड़ लेता है, VPN की वजह से कुछ प्रॉब्लम होता है आपको, तो आपके ऊपर जुर्माना भी आता है।
पाँच साल की जेल से लेके पाँच लाख रियाल का जुर्माना भी है VPN को लेकर के। तो ये कानून तो है। आपको याद होगा तवक्कलना जब चल रहा था, शुरू शुरू में तवक्कलना जब चल रहा था सऊदी में, तो बहुत सारे लोगों का तवक्कलना नहीं चल रहा था क्योंकि उनके फ़ोन में VPN था। उन्होंने क्या कहा गवर्नमेंट ने कि आपके फ़ोन में VPN है तो उसको हटाइए और फिर आप तवक्कलना चला सकते हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि यहाँ के हर एक फ़ोन में VPN है। सिर्फ अजनबी के हाथ में फ़ोन है तो उनके VPN नहीं है, सबके हाथ में जो भी फ़ोन है सऊदी में सब VPN यूज़ करते हैं। तो VPN से रिलेटेड जो न्यूज़ मैं आपको यहाँ पर फ्लैश कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे VPN के बारे में क्या कहा गया है क्या है नहीं। पूरी न्यूज़ आप देख सकते हैं, प्रॉपर दिया हुआ है। अच्छे यूज़ के लिए बुरे यूज़ के लिए आपको मैंने VPN के बारे में बता दिया। VPN के बारे में ज़्यादा बात ही क्या करें। अब मैं आपको शेयर करता हूँ सऊदी अरब में जो हमारे भाई लोग काम करते हैं, कंपनी में है या कफील के पास है, तो क्या आपकी सैलरी वो कम कर सकते हैं क्या? देखिए, अगर आप सऊदी में नए हैं तो मेरी बात को ध्यान से सुन लीजिए, और जो पुराने हैं तो उनसे मैं कुछ पूछना चाहूँगा। आपको याद होगा कोरोना के टाइम पे, आपको मैं यहाँ पे न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं, कोरोना के टाइम पे अचानक से बहुत सारे कंपनियों ने सैलरी चालीस परसेंट कम कर दिया था। आर्टिकल सऊदी जो आपको पता है कि नियम निकाली थी कि जो कंपनी चाहे तो आदमी लोगों को हटा सकती है, कुछ रूल रेगुलेशन थे, बहुत सारे लोगों का सैलरी कम किया गया था। जो काम करने वाले हैं कि उनकी सैलरी बिना बताए कटौती की जा सकती है क्या? यहाँ पर लिखा है मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की कहा गया है कि स्पष्ट किया जाता है कि सऊदी श्रम कानून के अनुसार कोई भी आदमी कंपनी चला रहा है या किसी कर्मचारी का कोई भी लिखित स्वीकृत के बिना उसके वेतन को कम नहीं कर सकता। मतलब कोई भी बिना एग्रीमेंट को साइन किए किसी तरीके से वो कम नहीं कर सकता। आप अगर हज़ार रियाल पे आए हो तो आपकी सैलरी हज़ार ही होगी, बिना आपको बताए वो सैलरी आपकी कम नहीं कर सकता। ये कानून के ख़िलाफ़ है। अगर आपको सैलरी कम करना है तो उनको अभी के अभी इस टाइम पे पता है कि सऊदी में गोसी का रिकॉर्ड आ रहा है, जी ओ एस I GOSI पे सबको अपडेट करना पड़ता है, तो वहाँ पर आपको अपडेट करना होगा कि हम इनकी सैलरी कम कर रहे हैं, क्या वजह है क्या नहीं है, तब जा कर के आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, तो फिर आप एक्सेप्ट कर सकते हो कि हाँ मेरी सैलरी इतनी है, आपको काम करना है तो ठीक, नहीं करना तो कंपनी को बोल सकते हो कि मुझे काम नहीं करना, ठीक है। कोई भी बिना बताए कंपनी आपकी सैलरी नहीं काट सकती। आपके सामने जो है मैं आपको यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं, कोई इधर उधर वाली बात नहीं है। बिना बताए कोई भी कंपनी, यार नॉर्मल सी चीज़ है, सऊदी में काम कर रहे हो या अरब के किसी भी जगह पे काम कर रहे हो, इंडिया में काम कर रहे हो, जब तक आपको कोई बताएगा नहीं तब तक आपको सैलरी कैसे कोई कम कर देगा। लेकिन कंपनी कुछ ऐसे होते हैं जो आपकी सैलरी अचानक से कम कर देते हैं आपको बिना बताए हुए, तो ये सरासर गलत है, कानून के ख़िलाफ़ है। अब मैं आपको शेयर करूंगा सऊदी अरब की ज़रूरी न्यूज़। सऊदी अरब में बहुत सारे जगहों पर बारिश होने वाली है और आपको शायद बारिश हो भी रहा होगा, मौसम ठंडा हो चुका है सऊदी में। ठंड सिर्फ सऊदी में ही नहीं, अपने इंडिया में भी भाई बर्फ़बारी हो रहा है। मैं जहाँ पर हूँ इस टाइम पर तो बर्फ़ गिर रहा है। और आपके सामने स्टार्टिंग में आपने वीडियो की क्लिप देखी होगी, ये देखिए, आप देख सकते हैं किस तरीके से बर्फ़ गिर रहा है। Officially Arabia weather Saudi Arabia की तरफ से शेयर किया गया है। देख लीजिए किस तरीके से बर्फ़ गिर रहा है, बहुत ही खूबसूरत।
तो सऊदी में मौसम ठंडा होने वाला है और आने वाले दिनों में बहुत सारे इलाकों में करंट लगाकर बारिश कराई जाएगी। फ़िलहाल ये मदीना में बारिश बहुत कम हो रहा है, लेकिन बोला गया बारिश और होनी चाहिए। इसके लिए 430 उड़ानें भरी हैं, जिसमें कृत्रिम बारिश संचालन कक्ष उन क्षेत्रों की पहचान की गई है जहां पर बारिश कराई जाएगी। हर जगह का 430 हवाई जहाज़ में पानी भर करके, पता नहीं क्या क्या भर भर के ये लोग बारिश कराएंगे सऊदी अरब के अंदर। अगली न्यूज़ जो मैं आपको दोपहर में शेयर कर चुका हूँ, एक अजनबी भाई के ऊपर हुरूप लगा दिया गया था, फेक झूठा, लेकिन ये भाई जीत गए कफ़ील से और इनको अब कफ़ील अदालत की तरफ से इनको भुगतान करने के लिए बोला गया है। मतलब कफ़ील अब इनको सब जगह का जो भी नुकसान हुआ है इनको एक लाख अस्सी हज़ार रुपये देगा। मतलब इंडिया का ही कोई आदमी है जिनको ये फ़ायदा हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह। फ़ायदा क्या, नकली का हुरूप लगा दिया फालतू का बेफालतू का, और ये भाई कोर्ट में केस चला और ये जीत गए, क्या बात है। अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूंगा सऊदी का रियाल रेट। आज है चौदह नवंबर और आपके सामने है इंडिया का करेंसी रेट। बैंक का ज़ीरा का रेट इक्कीस रुपये पंद्रह पैसे है। आप अलराजी से भेजते हैं तो इक्कीस रुपये सत्रह पैसे का रेट मिलता है। रेट कम हो रहा है, अच्छी बात है, ठीक है। वेस्टर्न यूनियन से भेजते तो इक्कीस रुपये पच्चीस पैसे का रेट मिलेगा। तेली मनी से भेजते तो इक्कीस रुपये अट्ठाईस पैसे मिलेगा। अंजाज बैंक अल बिलत से भेजते हैं तो इक्कीस रुपये पच्चीस पैसे का रेट मिलेगा। ये है करेंसी रेट। तो रेट कम हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको बुरा लगना चाहिए, आपके लिए और अच्छी बात है। करेंसी रेट कम होता है तो अच्छा है, हमारे यहाँ गरीबी कम होती है। अगली न्यूज़ जो कि यातायात नियम के अनुसार आप लोग देख रहे होंगे, आपके घर के बाहर से स्कूटी गायब हो रही है, मोटरसाइकिल गायब हो रही है। तो सऊदी अरब के अंदर लगभग बहुत सारी मोटरसाइकिल, बाइक, स्कूटी जो भी है सब उठा ली गई है। 526 मोटरसाइकिल जब्त की गई है क्योंकि ये लोग रोड पर चलाते हैं और इधर उधर लेके घूमते हैं। इनकी गाड़ी में ना नंबर है, ना कोई नंबर है, ना लाइसेंस है, कुछ भी नहीं है। इसके लिए इन सब गाड़ियों को जब्त किया गया है। अब जो मैं आपको न्यूज़ बताने वाला हूँ बड़े ही ध्यान से सुनिएगा। सऊदी अरब के अंदर आपको पता है टनल बहुत सारा है। टनल मतलब जैसे ही आप टनल में जाते हो, कुबरी के अंदर घुसते हो तो आपकी गाड़ी का हेडलाइट चलना चाहिए। अगर नहीं चलता है तो ये लोग 900 से 500 रियाल का जुर्माना लगा सकते हैं। 500 से 900 रियाल का जुर्माना सिर्फ एक हेडलाइट जलाने का, मतलब टनल के अंदर कैमरा लगा हुआ है। फिर से बोल रहा हूँ, vehicle lights must be turn on when driving inside tunnel. Saudi के किसी भी कोने में आप गाड़ी चला रहे हो, आप ड्राइवर हो या कोई भी हो, आप गाड़ी चला रहे हो ना, तो ध्यान रखिएगा टनल के अंदर हेडलाइट चलनी चाहिए, वरना आपको 500 से 900 रियाल का जुर्माना आएगा और ये कोई भी नहीं काट सकता। हो सकता है अचानक से आप भूल गए हों, टनल के अंदर जाइए हेडलाइट जला दीजिए, ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अंदर में अंधेरा होता है, भले ही लाइट जल रहा हो लेकिन लाइट जला दीजिए। ये थी न्यूज़ आपको शेयर किया हूँ। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया, मुझे पता है आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए।
वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं ना, देख लिया ना पूरा वीडियो आपने, प्लीज़ फॉलो कर लीजिएगा। लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड आपको इस फेसबुक पेज पे भी बहुत सारी वीडियोस आपको देखने को मिलेगी। बाकी कुछ पूछना हो तो कमेंट कीजिएगा। दुआ में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।